नमस्कार दोस्तों, समाजवादी पार्टी के नेता और सपा के social media handler Manish Jagan Agarwal एक बार फिर से पुलिस के निशाने पर आ गए हैं। उन पर छेड़छाड़ के आरोप में FIR दर्ज कर ली गई है। अब उनको ढूंढने के लिए Prayagraj police ने Lucknow के गोमती नगर, हजरतगंज, गौतमपल्ली से लेकर सुशांत गोल्फ सिटी में तलाश शुरू कर दी है, लेकिन अब तक उनको पकड़ा नहीं गया है। दोस्तों, मनीष पर इलाहाबाद विश्वविद्यालय की पहली महिला छात्र संघ अध्यक्ष ऋचा राजपूत की FIR के बाद ये कार्रवाई शुरू की गई है। वो फरार चल रहे हैं। उन पर ऋचा राजपूत समेत महिलाओं के खिलाफ अभद्र, अशोभनीय और अपमानजनक टिप्पणी करने का आरोप है। 17 और 18 अगस्त को किए गए ट्वीट में Manish Jagan Agarwal ने ऋचा सिंह को सीधे तौर पर तो नहीं, पर महिलाओं को सूपनखा इस्तेमाल करके फेंक देने वाली आइटम, कूड़ा और कचरा जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया है। एसएचओ शिवकुटी अजीत सिंह ने बताया है कि Manish Jagan Agarwal के खिलाफ ऋचा राजपूत ने दो FIR दर्ज करवाई हैं। उनके खिलाफ भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 509, तीन सौ चौवन बी, 507, सूचना प्रौद्योगिकी संशोधनीय अधिनियम 2008 की धारा 68 के तहत रिपोर्ट दर्ज की गई है। Manish Jagan Agarwal की तलाश में टीमें Lucknow और उसके आसपास के इलाकों में भेजी गई हैं। उनकी लोकेशन ट्रैक की जा रही है। जल्द ही मनीष की गिरफ्तारी भी हो सकती है। दोस्तों, आपको बता दें, ऋचा राजपूत सपा की नेता रह चुकी हैं। ऋचा को समाजवादी पार्टी से निष्कासित कर दिया गया था, तभी से वो लगातार समाजवादी पार्टी पर निशाना साध रही हैं। इसी दौरान ऋचा ने आरोप लगाया था कि Manish Jagan Agarwal ने एक्स पर उनके खिलाफ अभद्र टिप्पणी की। वहीं Manish Jagan Agarwal की बात करें तो वो समाजवादी पार्टी से लगभग 15 साल से जुड़े हुए हैं। यूपी चुनाव के दौरान पार्टी कैंपेनिंग में वो लगातार कार्यकर्ताओं से पार्टी के लिए काम करवा रहे थे। हालांकि मनीष कभी भी लाइमलाइट में नहीं रहे, उन्हें कभी भी किसी राजनीतिक रैली में हिस्सा लेते नहीं देखा गया। बता दें कि इससे पहले मनीष अग्रवाल तब चर्चा में आए थे जब वो इसी साल जनवरी महीने में जेल गए थे। मनीष अग्रवाल को छुड़ाने के लिए खुद सपा मुखिया Akhilesh yadav Lucknow के डीजीपी ऑफिस पहुंच गए थे। तब ये मामला काफी सुर्खियों में रहा था। अब एक बार फिर से मनीष पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। इस खबर में इतना ही। ये खबर आप Bharat Ek Soch पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरहीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों, यूपी की धुआंधार राजनीतिक खबरों के लिए Bharat Ek Soch को सब्सक्राइब जरूर करिए और बगल वाली घंटी जरूर दबाइए, क्योंकि अगर आप एक बार नोटिफिकेशन बेल दबा देंगे तो आपको हमारे नए वीडियो की सूचना बिल्कुल मुफ्त में मिल जाएगी और आप जब चाहे जानकारी से भरा वीडियो अपनी मर्जी के मुताबिक देख पाएंगे। चलते हैं, जय भीम, जय भारत।